हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को Anannya technical चैनल में। आज हम लोग बात करने वाले हैं वायर गेज के बारे में। वायर गेज के बारे में पूरा डिटेल समझेंगे, क्या होता है, इसे हम लोग क्या करते हैं, कौन से धातु का बना होता है। तो चलिए आइए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं, वायर गेज के बारे में समझते हैं कि क्या होता है। तो देख पा रहे हैं यहाँ पे वायर गेज का फिगर बना हुआ है, आपको दिख रहा होगा बोर्ड पे। तो चलिए इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। इसका नाम क्या है? वायर गेज है, जिसको हम लोग एस डब्ल्यू जी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एस डब्ल्यू जी भी बोलते हैं। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? स्टैंडर्ड वायर गेज। ठीक, तो इसको हम लोग बोलते हैं स्टैंडर्ड वायर गेज। और ये देख रहे हैं यहाँ पे ये गोल आकृति का बना होता है और इसके परिधि में कुछ स्लॉट बना होता है। और ये जो स्लॉट होते हैं अलग-अलग साइज के होते हैं और उस पर अलग-अलग माप लिखा हुआ रहता है और उसी माप, माप में उसी साइज में हम लोग मेजर करते हैं। तो चलिए समझते हैं कि कौन क्या इसके द्वारा हम लोग मेजर करते हैं। ये जो आप देख रहे हैं ये गोल आकृति का होता है और इसके जो परिधि है, परिधि पे स्लॉट बना हुआ है और ये अलग-अलग साइज के होते हैं और अलग-अलग साइज के मेजर करने के लिए हम लोग प्रयोग करते हैं। तो ये देख रहे हैं यहाँ से ये पहले आयताकार होता है, उसके बाद में अंदर की तरफ ये राउंड होता है। ये दोनों अलग-अलग मापता है। जो राउंड वाला होता है, जो राउंड वाला भाग होता है, ये वायर का डायमीटर मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। वायर का डायमीटर, जो वायर का डायमीटर हम लोग मापते हैं, जैसे आप लोग पढ़े होंगे, जानते भी होंगे कि स्टैंडर्ड वायर गेज से वायर का साइज मापा जाता है। तो वायर का डायमीटर मापा जाता है और वो डायमीटर हम लोग इस गोल वाले भाग से मापते हैं। और ये जो भाग होता है, ये आयताकार जो होता है, ये पतली सीट मापी जाती है इसके द्वारा। इससे हम लोग पतली सीट मापते हैं, पतली सीट, पतली सीट की मोटाई। ये दोनों आपको ध्यान देना है। जब भी आपसे बोला जाएगा तो ये वाला जो होता है वायर गेज में, वायर गेज में ये आयताकार वाला भाग जो होता है उसको पत, उसके द्वारा हम लोग पतली सीट की मोटाई मापने के लिए प्रयोग करते हैं। और ये जो गोल वाला भाग होता है इसके द्वारा हम लोग वायर का डायमीटर मापने के लिए करते हैं। तो आपको याद रखना है कि जो स्टैंडर्ड वायर गेज का जो हम लोग प्रयोग करते हैं, इसका प्रयोग करते हैं तार का व्यास मापने के लिए, तार का व्यास मापने के लिए, मापने के लिए। दो नंबर में याद रखना है। चलिए एक नंबर में तार का व्यास मापने के लिए हो गया। दो नंबर में देखेंगे, दो नंबर में पतली सीट का, पतली सीट का मोटाई मापने के लिए, मोटाई मापने के लिए। ये हमेशा पूछता है। यहाँ से आपको ये दोनों पॉइंट याद करके रखना है कि पतली सीट की मोटाई मापने के लिए या तार का व्यास मापने के लिए होता है। यहाँ पे फिर से एक बार समझ लीजिए, इसका जो आयताकार वाला भाग होता है इसके द्वारा हम लोग पतली सीट के मोटाई मापते हैं और जो राउंड वाला अंदर में बना हुआ है उसके द्वारा हम लोग वायर का व्यास मापते हैं। ठीक, तो स्टैंडर्ड वायर गेज जो होता है, वायर गेज होता है, इसके द्वारा हम लोग तार का व्यास माप सकते हैं या पतली सीट के मोटाई माप सकते हैं। ये दो चीज़ आपको हमेशा याद करके रखना है। ठीक, उसके बाद ये राउंड वाला आपका व्यास मापता है या आयताकार हो गया आपका पतली सीट के मोटाई मापता है। इसको हम लोग बनाते हैं स्टेनलेस स्टील से। कौन सा धातु का बना होता है? स्टेनलेस स्टील से, स्टेनलेस स्टील से। ये यहाँ से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है कि स्टैंडर्ड वायर गेज जो होता है कौन सा धातु का बना होता है, तो ये आपका बनता है स्टेनलेस स्टील से। और ये शुद्ध सा शुद्ध एकदम होता है आपका स्टेनलेस स्टील, इसमें जंग वगैरह नहीं लगते हैं। और ये जो बना होता है ये अलग-अलग साइज में होते हैं और इन पे माप लिखा हुआ होता है। जो साइज का स्लॉट बना हुआ होता है उस पे अलग-अलग साइज लिखा हुआ होता है। ये जो जनरली होता है जीरो से छत्तीस नंबर तक होता है। इसका जो नंबर होता है जीरो से छत्तीस नंबर तक का होता है। जीरो वाला जो साइज होता है, जीरो वाला जो साइज होता है, इसको थोड़ा इधर से मिटा लेते हैं। जीरो वाला जो साइज होता है वो सबसे बड़ा साइज होता है। ठीक, जीरो वाला जो साइज होता है, पहले तो यहाँ पे लिख देते हैं आपका जीरो से छत्तीस नंबर तक पाया जाता है। इस पे ये जो स्लॉट बने हुए होते हैं जीरो से छत्तीस तक होता है, यानी नंबरिंग जो होता है उसका जीरो से छत्तीस तक का होता है, यानी सैंतीस साइज में होते हैं। ठीक, ये जीरो वाला जो साइज होता है, जीरो वाला जो साइज होता है ये सबसे बड़ा होता है। क्या होता है? सबसे बड़ा होता है। ठीक, और छत्तीस नंबर वाला जो साइज होता है सबसे छोटा होता है, सबसे छोटा होता है। ठीक, ये आपको हमेशा याद करके रखना है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है और यहाँ से मैक्सिमम लोग गलत कर देते हैं। जैसे अधिक नंबर वाला का साइज अधिक मान लेते हैं और कम नंबर वाले का साइज कम मान लेते हैं, लेकिन ऐसा नहीं, उल्टा होता है। जो जीरो वाला होता है वो सबसे बड़ा होता है और जो छत्तीस नंबर वाला होता है वो सबसे छोटा होता है। कुछ इसका साइज होता है, इसका जो साइज होता है एम एम में zero point one two Zero point one two five M M होता है, ठीक। और इसका जो होता है, सॉरी इसका नहीं, ये तो सबसे छो ब, ब, सबसे बड़ा होता है ना, तो मैक्सिमम जो होता है आठ एम एम होता है और मिनिमम जो हो जाता है zero point one two five M M होता है। यानी इसका साइज आपको याद करके रखना है। जो सबसे बड़ा वाला साइज होता है लगभग आठ एम एम तक होता है और जो सबसे छोटा वाला साइज होता है zero point one two five M M होता है। ये आपका एम एम होता है, ये आपको याद करके रखना है। एम एम वाला साइज आपको एम एम में ही होता है, कुछ इसका इंच में भी होता है। जैसे यहाँ पे कुछ ये आपका एम एम हो गया, इंच वाला देख लेते हैं थोड़ा सा। यहाँ पे आपका पॉइंट इकतीस इंच हो जाता है और इसमें जो होता है, इसमें जो होता है आपका zero point zero zero five inch हो जाता है। जो इंच वाला मान होता है, जो सबसे सबसे छोटा साइज होता है, इंच में इसका मान हो जाता है zero point zero zero five inch और इसमें आपका पॉइंट इकतीस इंच हो जाता है। तो ये मान आपको याद करके रखना है। जनरली यहाँ से हमेशा क्वेश्चन पूछता है कि सबसे बड़ा साइज कौन होता है, तो सबसे बड़ा साइज हो जाएगा जीरो और सबसे छोटा साइज कौन हो जाएगा, यानी सबसे नंबर में जो अधिक होगा, ठीक। यहाँ तक हम लोग टोटल कंप्लीट कर लिए, लगभग लगभग इसके बारे में टोटल जानिए। एक बार फिर ध्यान से सुनिएगा। स्टैंडर्ड वायर गेज जो होता है ये गोल आकृति में होता है और इसके परिधि पे अलग-अलग स्लॉट बने होते हैं। वो स्लॉट आपका कुछ इस टाइप का बना हुआ होता है, ठीक। इसके द्वारा हम लोग पतली सीट की मोटाई और वायर के डायमीटर मापने के लिए यानी व्यास मापने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और ये स्टेनलेस स्टील धातु से बना हुआ होता है, ठीक। और इसकी परिधि पे अलग-अलग स्लॉट कटे होते हैं और उसमें अलग-अलग आकृति बने होते हैं और वो अलग-अलग साइज के होते हैं। जो साइज के मेजर करना होता है उस साइज का इसका हम लोग प्रयोग करते हैं। अब इसमें क्या होता है, इसका जो स्लॉट बना होता है उस पर अलग-अलग साइज मेंशन होता है। अब उसका साइज देखिए थोड़ा सा, जो सबसे बड़ा साइज होता है तो नंबरिंग में जो सबसे छोटा होगा, जो उसका साइज सबसे बड़ा होगा, और जिसका नंबरिंग सबसे अधिक होगा उसका साइज सबसे छोटा होगा। तो जीरो से छत्तीस तक स्टार्ट होता है, इसका नंबरिंग जो होता है जीरो से छत्तीस नंबर तक होता है, यानी सैंतीस साइज में होता है। तो जीरो वाला जो साइज होता है सबसे बड़ा साइज होता है और वो बड़े मतलब बड़े साइज के मेजर करने के लिए प्रयोग किया जाता है। और छत्तीस नंबर वाला जो होता है वो सबसे छोटा साइज होता है, जो कि छोटे साइज के लिए प्रयोग किया जाता है। इसका साइज होता है बड़े साइज का जो होता है आठ एम एम साइज होता है, इंच में जाएंगे तो पॉइंट इकतीस इंच होता है। और छोटे साइज जो होते हैं अधिक नंबर वाले उसका साइज एम एम होता है point two point one two five M M होता है और इंच में जाएंगे तो जीरो जीरो फाइव इंच होता है। और इसके द्वारा हम लोग जनरली पतली सीट की मोटाई और वायर का व्यास माप सकते हैं। तो ये आपका टोटल कंप्लीट था स्टैंडर्ड वायर गेज के बारे में। अगर यहाँ से इसको देखते हैं तो ये आपका यहाँ से एक क्वेश्चन आपको छूटने वाला नहीं है। यहाँ से कंप्लीट टोटल क्वेश्चन आपका कवर हो जाएगा। कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, आईटी के एग्जाम हो या कंपटीशन लेवल का एग्जाम हो, तो यहाँ से टोटल आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा दोस्तों के पास और देखिएगा, अभी मतलब शेयर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि यहाँ से आपको क्या दिक्कत है, वो दिक्कत को क्लियर किया जाएगा। तो जो लोग नए हैं मेरे चैनल पे, जो वीडियो देख रहे हैं नए हैं, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जो भी यहाँ से वीडियो अपलोड किया जाएगा वो सबसे पहले आपके पास जाएगा, आप उसको देख सकते हैं। तो इसको देखिएगा, एनालाइज कीजिएगा, ये आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। जो भी आईटीआई लेवल के कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं या आईटीआई कर लिए हैं, जो थ्योरी का नॉलेज नहीं है, जिनका पेपर है, उन सब के लिए हेल्पफुल होने वाला है। तो गाइस सब लोग वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के पास। तो चलिए आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। आज टीचर डे है, आप सभी को टीचर डे के बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं और इस तरह से आप पढ़ते रहिए, आगे तरक्की करते रहिए। तो चलिए आज वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Okay, thank you.